हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो का टॉपिक है why Indian rupee is falling against US dollar. तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। इस वीडियो में हम कुछ क्वेश्चंस को आंसर करने की कोशिश करेंगे, जैसे पहला डॉलर और रुपी का एक्सचेंज रेट कैसे डिटरमाइन होता है। दूसरा क्वेश्चन है वो what are the reasons, basically reasons क्या हैं depreciation जो हो रहा है रुपी का अगेंस्ट US dollar उसके। तीसरा क्वेश्चन है क्या एक्शन लिए हैं आरबीआई ने इस depreciation को फर्दर प्रिवेंट करने के लिए और रुपी को स्टेबलाइज करने के लिए। चौथा क्वेश्चन है और क्या ऑप्शन है हमें इस depreciation को प्रिवेंट करने के लिए। इस टॉपिक को समझने के लिए सबसे पहले हमें समझना पड़ेगा कि ये एक्सचेंज रेट क्या होता है और इसे डिटरमाइन कैसे किया जाता है। एक्सचेंज रेट का मतलब है आपको फॉ-, कोई फॉरेन करेंसी खरीदने के लिए कितनी डोमेस्टिक करेंसी पे करनी पड़ती है। एक एग्जांपल लेते हैं, मान लीजिए exchange rate one dollar equal to sixty eight rupees है। इसका मतलब ये है कि आपको सिक्सटी एट रुपीज़ पे करना पड़ेगा एक डॉलर को खरीदने के लिए। कुछ एक्चुअल डेटा की बात करते हैं। 2013 में एक्सचेंज रेट जो था वो एक डॉलर जो है सिक्सटी एट रुपीज़ के बराबर था। वहीं 2018 में एक डॉलर सेवेंटी फोर रुपीज़ के बराबर था और वहीं 2022 में ये ऑलमोस्ट एटी डॉलर तक टच कर गया था और अभी राउंड अबाउट ये one dollar equal to seventy nine rupees के आसपास है। इसका मतलब हमें जो है एक डॉलर को ख़रीदने के लिए 2022 में ज़्यादा रुपए पे करने पड़ेंगे जब हम इसका कंपैरिजन जो है 2018 या 2013 से करते हैं। इसी को हम depreciation of rupee against US dollar कहते हैं या falling of rupee against US dollar कहते हैं। Depreciation of rupee against US dollar और falling of rupees against US dollar, ये दोनों चीज़ें सेम ही हैं। अब बात आती है कि हम डॉलर को ख़रीदना क्यों चाहते हैं। डॉलर को हम इसलिए ख़रीदना चाहते हैं क्योंकि हमें बहुत सारी चीज़ें जो हम अपनी कंट्री में प्रोड्यूस नहीं करते, जो हम इंपोर्ट करते हैं। जब हम इंपोर्ट करते हैं तो हमें जो पेमेंट करना होता है वो डॉलर्स में करना पड़ता है, या कई बार जो है फॉरेन ट्रिप्स हो गए हैं उनके लिए भी जो हमें डॉलर की ज़रूरत पड़ती है। अब बात करते हैं कि एक्सचेंज रेट डिटरमाइन कैसे होता है। करंटली जो एक्सचेंज रेट का डिटर्मिनेशन सिस्टम है उसे हम floating rate determination floating exchange rate determination system कहते हैं। और इसमें जो एक्सचेंज रेट डिटरमिन होता है ये मार्केट फोर्सेस जो हैं सप्लाई की और डिमांड की, उसकी वजह से ये जो है डिटरमिन होता है एक्सचेंज रेट। मान लेते हैं कि मार्केट में डॉलर का सप्लाई जो है कम हो जाता है, तो डॉलर का सप्लाई कम हो जाएगा एज कंपेयर टू जितनी डिमांड है, मतलब डिमांड ज़्यादा है सप्लाई कम है आपका, तो उस केस में जो है रुपी का depreciation स्टार्ट हो जाएगा एज अगेंस्ट US dollar. और मान लीजिए अगर सप्लाई ज़्यादा है डिमांड कम है तो उस केस में एप्रिसिएशन होगा रुपी का as against US dollar. Appreciation का मतलब मान लीजिए आज एक डॉलर अस्सी रुपये का है तो कुछ समय के बाद नियर फ्यूचर में एक डॉलर की कीमत हो जाती है। अब हम बात करेंगे ये depreciation और एप्रिसिएशन जो हो रहा है रुपी का, इसका क्या इफेक्ट पड़ेगा इंडिया के एक्सपोर्ट और इंपोर्ट पे। सबसे पहले हम बात करते हैं कि depreciation, depreciation का क्या इफेक्ट पड़ेगा इंपोर्ट और एक्सपोर्ट पे। तो इसके लिए हम एक एग्जांपल लेते हैं। मान लेते हैं हम कोई गुड इंपोर्ट करना चाहते हैं जिसका प्राइस है हंड्रेड डॉलर और ये इसमें हम दो केस लेंगे। एक पहला केस रहेगा कि एक्सचेंज रेट जो है one dollar equal to seventy four rupees है। तो हमें इसे इंपोर्ट करने के लिए कितना पे करना पड़ेगा? Seventy four multiplied by hundred seventy four hundred rupees pay करना पड़ेगा। दूसरा केस लेते हैं जब रुपी और डिप्रिशिएट हो गया और एक्सचेंज रेट हो गया one dollar equal to eighty rupees उस केस में हमें कितना पे करना पड़ेगा? उस केस में हमें पे करना पड़ेगा eighty into hundred equal to eight thousand rupees इस गुड को इम्पोर्ट करने के लिए। तो मतलब जब डिप्रिशिएट हो गया है करेंसी तो हमारा इम्पोर्ट जो है महँगा हो गया है। अब एक्सपोर्ट का केस देखते हैं। मान लीजिए हम एक कोई गुड प्रोड्यूस करते हैं अपनी कंट्री में जिसका प्राइस है सेवेंटी फोर हंड्रेड रुपीज़ और इसमें भी दो केस लेंगे। मान लेते हैं पहले केस में एक्सचेंज रेट है सेवेंटी फोर रुपीज़ तो उस केस में जो इम्पोर्टर है उसे उस गुड को इम्पोर्ट करने के लिए कितना पे करना पड़ेगा हमें? वो होगा seventy four hundred divided by seventy four equal to hundred dollar. तो हम देखते हैं कि अगर करेंसी डिप्रिशिएट हो रही है तो हमारे एक्सपोर्ट जो है वो चीप हो रहे हैं, क्योंकि पहले जब exchange rate one dollar equal to seventy four rupees था, तब जो है हमें इम्पोर्टर ने हमें हंड्रेड डॉलर पे किए, और जब करेंसी डिप्रिशिएट हो गया one dollar equal to eighty rupees हो गया, तो उस केस में जो है इम्पोर्टर ने हमें अबाउट नाइन्टी थ्री डॉलर पे किए। तो इस केस में जो है इम्पोर्टर पॉइंट ऑफ व्यू से एक्सपोर्ट जो है हमारा वो चीप हो गया। अब हम दूसरा केस कंसिडर करते हैं, मान लेते हैं एप्रिसिएशन हो रहा है रुपी का, तो उस केस में जो है एक्सपोर्ट और इंपोर्ट पे क्या इफेक्ट पड़ेगा किसी कंट्री के। अब रुपी का एप्रिसिएशन हो रहा है मतलब ये क्लियर है कि आपका जो डिमांड है वो कम है और सप्लाई जो है इकॉनमी में डॉलर्स की वो बढ़ गई है। तो अब हम इस इसमें जो होगा वो एग्जैक्टली ऑपोजिट होगा जो depreciation के केस में हुआ था। Depreciation के केस में जो है एक्सपोर्ट चीप हुआ था, इस केस में जो है एक्सपोर्ट कॉस्टली होगा और इंपोर्ट चीप होगा। अब हम बात करेंगे रीजंस क्या हैं, ये जो depreciation हो रहा है इसका रीजंस क्या है। सबसे पहला रीज़न बात करते हैं। पहले रीज़न में जब से ये रशिया और यूक्रेन का वॉर स्टार्ट हुआ है तब से ही क्रूड ऑयल प्राइस जो है हंड्रेड डॉलर के ऊपर ही रहा है और इवन ये बीच में तो वन फोर्टी डॉलर तक भी चला गया था। क्रूड ऑयल प्राइस बढ़ने के कारण इंडिया का इंपोर्ट बिल बढ़ गया है, क्योंकि इंडिया की जो टोटल क्रूड ऑयल रिक्वायरमेंट है उसका 80 परसेंट ऑयल इंडिया इंपोर्ट करता है, उस रिक्वायरमेंट का 80 परसेंट जो है इंडिया इंपोर्ट करता है। और राइजिंग क्रूड ऑयल प्राइसेस की वजह से डॉलर का आउटफ्लो हुआ है, जिस वजह से रुपी डेप्रिशिएट हुआ है एज अगेंस्ट US dollar. अब हम दूसरे रीज़न की बात करते हैं। दूसरा रीज़न है कि डेप्रिशिएटिंग करेंसी एक्सपोर्ट्स को बढ़ावा देती है, क्योंकि एक्सपोर्ट्स हमारे चीप हो जाते हैं। बट जब ग्लोबल डिमांड ही कम है, जो डेप्रिशिएटिंग करेंसी की हेल्प नहीं कर सकती एक्सपोर्ट बढ़ाने में, ग्लोबल डिमांड कम होने के कारण कारण है जो रिसेंट पेंडेमिक था और रिसेशन का फियर भी है जो एडवांस इकॉनमीज में देखा जा सकता है, जैसे कि यूएस। ऐसे में जब एक्सपोर्ट बढ़ा नहीं और इम्पोर्ट बहुत काफ़ी हो रहा है तो डॉलर का जो है आउटफ्लो होगा, जिसका रिजल्ट होगा कि depreciation होगा रुपी का एज अगेंस्ट US dollar. अब हम देखते हैं कि आरबीआई ने क्या एक्शन लिया है इस depreciation को फर्दर प्रिवेंट करने के लिए, ऐसी सिचुएशन तक ना जाने के लिए कि जहां ये depreciation आरबीआई के भी कंट्रोल के बाहर हो जाए, जिसे हम रन अवे depreciation भी कह कह सकते हैं। आरबीआई का एक सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन है, one of the important function, कि ये फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स इनका जो है कस्टोडियन होता है। अब ये फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व क्या होता है, सिंपली कहें तो ये फॉरेन करेंसीज का एक रिजर्व होता है जो आरबीआई के पास होता है। इसमें मेन फॉरेन करेंसी जो होती है वो US dollar है। अगर मान लीजिए रुपी का ज़्यादा ही depreciation हो जाता है, अनस्टेबल, ज़्यादा ही वोलेटिलिटी आने लगती है एक्सचेंज रेट में, तो उस केस में आरबीआई जो है कुछ डॉलर इस फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व से निकाल करके मार्केट में इंजेक्ट कर सकता है, जिसकी वजह से, जिससे क्या होगा, रुपी फिर से थोड़ा स्टेबलाइज होगा। और यही ये एक एक्शन है। और और इसके अलावा क्या ऑप्शन है हम उसको भी देखते हैं। पहला ऑप्शन है कि जो इम्पोर्ट्स हैं उसकी बजाय जो है हम कुछ डोमेस्टिकली प्रोड्यूस गुड्स को उस सब्सटीट्यूट करें। इम्पोर्ट्स करने के बजाय हम अपनी कंट्री में ही गुड्स को प्रोड्यूस करें। इससे क्या होगा, इंपोर्ट बिल कम होगा और जो है इस वजह से जो है हमारा डॉलर का आउटफ्लो भी कम होगा और करेंसी का depreciation नहीं होगा, फर्दर डिप्रिशिएट नहीं होगी करेंसी। जो इम्पोर्ट्स हैं उन्हें डोमेस्टिकली प्रोड्यूस गुड्स से रिप्लेस करने को, इसको एक हम टेक्निकल वर्ड भी देते हैं, इसको इम्पोर्ट सब्सटीट्यूशन कहते हैं। तो इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन से जो है हमारी करेंसी का depreciation जो है प्रिवेंट किया जा सकता है। अब दूसरा रीज़न क्या हो, हो सकता है कि इंडिया जो है 80 परसेंट जो इसका क्रूड ऑयल रिक्वायरमेंट है इसको इंपोर्ट करता है। तो अगर क्रूड ऑयल की बजाय हमें रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज पर और जोर दें जिससे क्रूड ऑयल पर डिपेंडेंस कम हो, तो इंपोर्ट बिल भी कम होगा और इंपोर्ट बिल कम होगा तो डॉलर का आउटफ्लो कम होगा और depreciation जो है नहीं होगा फिर रुपी का एज अगेंस्ट US dollar. इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो को मैंने काफ़ी सिंपल रखने की कोशिश की है, इसमें कोई भी कोर इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट मैंने इस्तेमाल नहीं किया है और उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो उसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you.